Hello guys, this is Manish Saini and you are watching study GS education. आज हम बात कर रहे हैं मकर रेखा से संबंधित और मकर रेखा किन किन देशों से होकर गुजरती है, इस वीडियो में हम यह जानने वाले हैं। और ऐसे कितने महाद्वीप हैं जिनसे होकर यह गुजरती है और उन देशों की संख्या कितनी है जिनसे यह रेखा होकर गुजरती है। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। You can also join us on Telegram. Telegram पर जो हमारा चैनल है वह study GS education के नाम से ही वहाँ पर उपलब्ध है, आप उसका भी हिस्सा बन सकते हैं। नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक छोड़ दिया है, आप वहाँ से उसको ज्वाइन कर सकते हैं। हम वहाँ लगातार क्विज़ भी चला रहे हैं जो आपको आपके एग्ज़ाम में हेल्पफुल होंगे और साथ साथ डेली करंट अफेयर के लिए हम वहाँ पर डेली Newspaper भी प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आपका जो है करंट अफेयर का प्रिपरेशन भी साथ साथ चलते रहे। तो चलते हैं अपनी उस ट्रिक की ओर। अगर हम बात करें कौन कौन से ऐसे महाद्वीप हैं जिनसे मकर रेखा होकर गुजरती है, तो ऐसे तीन महाद्वीप हैं जो हैं दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। ये तीनों ही महाद्वीप हैं जिनसे मकर रेखा होकर गुजरती हैं। तो अगर नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारे पास वो है कि कुल दस देश हैं। कुल दस देश ऐसे देश हैं जिनसे मकर रेखा होकर गुजरती है। उन दस देशों में जो है Chile, Argentina, Brazil, Namibia, Paraguay, Madagascar, Australia, Mozambique, Botswana और साउथ अफ्रीका देश हैं। तो चलते हैं अपनी उस ट्रिक की ओर जो है मकर रेखा से संबंधित। तो अगर हम अपनी ट्रिक की बात करें तो वो हमारी जो ट्रिक है वो है चील और बाज नामक प्रजाति में आपस में बहुत समानताएं होती हैं। आप इसे रिलेट भी कर सकते हैं कि चील और बाज दोनों पक्षी हैं और दोनों ही प्रजाति में आपस में बहुत समानताएं होती हैं। तो ये बहुत ही ईजी रहेगा आपके लिए याद करने के लिए। तो आप इसे अपनी टेक्स्ट बुक में नोट डाउन करते चलें साथ साथ। हमारे पास अगर हमारे पास जो पहला कीवर्ड है वो है चील, तो चील से हमने यहाँ पर प्राप्त किया है चिली। नेक्स्ट जो हमारे पास कीवर्ड है वो है और, और से हमने यहाँ पर प्राप्त किया अर्जेंटीना। तो ये दोनों ही देश जो अगर हम बात करें ये साउथ अमेरिका के कॉन्टिनेंटल के देश हैं। फिर हमारे पास है ब्राज़ील। ब्राज़ील जो है आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट का देश है। नेक्स्ट है हमारे पास नामीबिया। नामीबिया और ब्राज़ील दोनों ही अफ्रीका महाद्वीप के देश हैं। फिर है हमारे पास प्रजाति, और प्रजाति से हमने यहाँ पर बनाया है पराग्वे, और आपका जो पराग्वे है ये भी साउथ अमेरिकी कॉन्टिनेंट का देश है। मे की अगर हम बात करें मेडागास्कर, तो मेडागास्कर हिंद महासागर में पाया जाने वाला एक द्वीप है। ये प्राप्त किया है हमने मे से। तो हमारा जो ट्रिक है चील और बाज नामक प्रजाति में आपस में बहुत समानता है।
तो देखा आपने किस तरीके से हमने यहाँ पर अपनी ट्रिक प्राप्त कर रहे हैं। फिर हमने यहाँ पर जो हमारे पास नेक्स्ट कीवर्ड है वो है आपस। तो आपस में हमने यहाँ पर बनाया है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया अपने आप में ही एक महाद्वीप है। अगर हम फिर बात करें में की, तो मोजाम्बिक। तो अगर मोजाम्बिक में से हमने यहाँ पर प्राप्त किया है। फिर जो हमारे पास नेक्स्ट कीवर्ड है वो है बहुत। बहुत से हमने यहाँ पर प्राप्त किया है बोत्सवाना। बोत्सवाना और समानता, समानता से हमने यहाँ पर प्राप्त किया है साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना दोनों ही अफ्रीका महाद्वीप के देश हैं। तो आपने देखा चील और बाज नामक प्रजाति में आपस में बहुत समानता है। इसे किस तरीके से हमने जो है मकर रेखा को गुजरने वाले देशों को यहाँ पर प्राप्त किया है। अगर हम बात करें, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं some facts on tropical of Capricorns, तो अगर हम बात करें इसकी कुछ हमारे पास तथ्य हैं जिनकी ओर हमारा ध्यान होना चाहिए। तो ऐसा ही पहला तथ्य जो हमारे पास है वो है पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध में भूमध्य रेखा के समांतर तेईस डिग्री छब्बीस पॉइंट बाईस टू टू दक्षिणी अक्षांश पर है। ग्लोबल पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची गई एक काल्पनिक रेखा है जो मकर रेखा की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर बाईस दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है। यानी अगर हम बात करें हमारी पृथ्वी कुछ इस तरीके से हम देखते हैं। ये यहाँ पर भूमध्य रेखा है, ये आपका जीरो डिग्री पर होती है। फिर साढ़े तेईस डिग्री पर यहाँ पर आपको दिखाई देगी कर्क रेखा, और इसी पर ही दक्षिणी गोलार्ध में तेईस डिग्री पर आपको मकर रेखा दिखाई देगी। तो इन्हीं कर्क और मकर रेखाओं के आधार पर हम सूर्य की स्थिति को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में देख पाते हैं। तो इन्हीं का जो पर्पज़ है हमारे बनाने का, वो सूर्य की स्थिति को मेज़र करने के लिए इन रेखाओं का इस्तेमाल किया जाता है। Thank you so much for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकें, और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसी ही मज़ेदार वीडियो को पाने के लिए। Thank you so much for watching. जय हिंद।